आज का जो मैं टॉपिक चूज़ किया है इंटरेक्ट करने के लिए, डिस्कस करने के लिए, ताकि मैं चाहता हूँ कि अक्सर कहीं ना कहीं जब कभी आप रूटीन इन्वेस्टिगेशन करते हैं, ख़ासकर एक अल्ट्रासाउंड जब करवा लेते हैं, तो वहाँ पे इंसिडेंटल फाइंडिंग निकलती है स्प्लीनोमेगाली, यानी कि जो एक लिम्फाइड ऑर्गन है बॉडी में जो इम्यून सिस्टम को मेंटेन रखता है, तो उसको Spleen बोला जाता है, यानी कि तिल्ली। ये एक ऐसा ऑर्गन है जो तकरीबन 12-13 साल की उम्र में एक मैक्सिमम साइज़ इसका रीच हो जाता है। तो इंसिडेंटल फाइंडिंग्स कहीं ना कहीं जब देखा जाता है कि या तो Spleen में अंदर से उसमें साइज़ में कोई डिफरेंस है, या बाइफर्केशन है, या डबल Spleen है, समथिंग ऐसी कुछ एबनॉर्मलिटीज जब निकलती हैं, या इनलार्ज Spleen, तो वो पेशेंट, वो फैमिली बहुत फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं। क्योंकि मैं इस यूट्यूब चैनल के थ्रू आपकी कुछ मुश्किलातें आसान करने की कोशिश करता हूँ। अगर ऐसी सिचुएशन आ जाए तो आपको घबराना नहीं है, आपको ये देखना है कि क्या वजूहात है, ये स्प्लीनोमेगाली क्यों हुई, किस तरीके से। पहले ये मैं बताऊंगा, जो Spleen है तकरीबन पाँच इंचेस लंबी होती है, तीन इंचेस विड्थ होती है और one and half inches thick होती है। Spleen जो है वो रिब केज के अंदर होती है, लेफ़्ट साइड पे, एक फिस्ट की साइज़ की होती है, nine, tenth and eleventh rib के अंदर होती है, यानी कि एक सिक्योर तरीके से अंदर बॉडी के अंदर होती है, रिब केज में होती है। नॉर्मली Spleen पैल्पेबल नहीं होती है और अगर आप इसका वेट देखेंगे 75 टू 120 ग्राम्स रूटीन में नॉर्मल वेट होता है। बेसिकली एक साइड हीरो आर्गन की तरह काम करती है, हार्ट को, लंग्स, लीवर, किडनीज को। ये क्या करती है, एक ब्लड को ये भी फिल्ट्रेशन करती है। क्यों? इसमें फैगोसाइटोसिस वगैरह होता है, एंटीबॉडी प्रोडक्शन वगैरह होती है, तो आरबीसीज का डिस्ट्रक्शन होता है, ग्रेव यार्ड बोला जाता है Spleen को। तो नॉर्मली तकरीबन Spleen 200 से 250 एमएल इसमें ब्लड स्टोर होता है। ये रिमूव करता है सेलुलर वेस्ट को और जो भी डैमेज ब्लड सेल्स होते हैं उनको रिमूव करते हैं। डब्ल्यूबीसीज बनाती है और एंटीबॉडीज़ बनाती है जो आपको इन्फेक्शन के अगेंस्ट फाइट करते हैं। एग्जैक्टली जो Spleen है इसका काम है फ्लूइड को मेंटेन करना। बिल्कुल Spleen जो है एंटीबॉडीज़ को प्रोड्यूस करती है जो प्रोटेक्ट करता है हमें इन्फेक्शन से। हाईएस्ट रिकॉर्ड देखा गया है कहीं Spleen का इतना बड़ा एनलार्जमेंट हो गया है, तकरीबन 45 सेंटीमीटर इसकी डायमेंशन देखी गई है, वर्ल्ड रिकॉर्ड है, और 12.14 केजीज इसका वेट देखा गया है। लार्जेस्ट Spleen जो है देखी गई है। आप देखिए इतनी बड़ी अगर Spleen हो जाएगी तो ये पेट में कैसे नीचे पहुंचेगी? मैं आपको कुछ डिटेल मेडिकल नॉलेज नहीं बता सकूंगा क्योंकि शॉर्ट टाइम होने के नाते ये वर्ल्ड रिकॉर्ड देखा गया है कि हाँ इतनी बड़ी Spleen हो सकती है। और वो Spleen जो देखी गई है उसमें एक मार्जिनल जोन लिम्फोमा उसको बोलते हैं। ये चीज़ें भी आपकी नॉलेज के लिए इतनी ख़ास ज़रूरत नहीं है। कौन से ब्लड टेस्ट से पता चलेगा कि आपको Spleen पे भी इफेक्ट पड़ चुका होगा? Exactly CBC complete blood count जब देखा जाता है उसमें टीएलसी काउंट देखना है, अगर कम है या बहुत ज़्यादा है, प्लेटलेट्स बहुत ज़्यादा हैं या कम है, हीमोग्लोबिन ज़्यादा या कम है, पैनसाइटोपेनिया, बाईसाइटोपेनिया, कुछ ऐसी मेडिकल टर्मिनोलॉजीज होती हैं। तो उनमें ये देखा जाता है कि एग्जैक्टली आप उनसे भी मालूम हो सकता है कि आपको स्प्लेनोमेगाली का चांसेस हो सकते हैं। उसके अलावा अल्ट्रासोनोग्राफी है या सीटी स्कैन से आपको साइज़ ऑफ Spleen पता चल सकता है। एमआरआई करने से भी आपका Spleen का सिचुएशन, ये ब्लड फ्लो को भी ट्रेस कर सकती है कि कितना ब्लड फ्लो Spleen में हो रहा है। एग्जैक्टली मैंने बताया कि एनलार्ज Spleen जब होती है उसमें नंबर ऑफ हेल्दी जो रेड सेल्स हैं, प्लेटलेट्स हैं या वाइट सेल्स हैं, वो ब्लड स्ट्रीम में ज़्यादा होंगे और इसमें ज़्यादा से ज़्यादा इन्फेक्शन होने के ख़तरे हो सकते हैं क्योंकि Spleen उस तरीके से अपना काम मेंटेन नहीं कर रही है, फैगोसाइटोसिस या इम्यूनिटी को मेंटेन नहीं कर सकती है। Even simple iron deficiency anaemia में देखा गया है कि स्प्लेनोमेगाली होती है। अब माइल्ड, मॉडरेट या मैसिव स्प्लेनोमेगाली है, वो देखा जाता है तकरीबन आयरन डिफिशिएंसी एनीमिया में सिंपल माइल्ड स्प्लेनोमेगाली हो सकती है और ये एक इंसिडेंटल फाइंडिंग्स हो सकती है। जितना ज़्यादा आयरन की डिफिशिएंसी ज़्यादा होगी इतने स्प्लेनोमेगाली के चांसेस हो सकते हैं। सिमिलरली मेगालोब्लास्टिक एनीमिया एक कंडीशन होती है, तो उसमें बी ट्वेल्व डिफिशिएंसी है या फॉलिक एसिड, खासकर बी ट्वेल्व डिफिशिएंसी से क्या आपका स्प्लेनोमेगाली हो सकती है। एनलार्ज Spleen तकरीबन 20 सेंटीमीटर लंबी हो सकती है और एक किलो उसका वज़न बढ़ सकता है। जब इतना वेट इंक्रीज़ हो गया तो पेशेंट को एक ड्रैगिंग सेंसेशन अपने लेफ़्ट लोअर चेस्ट में महसूस होगी, तो ब्रेथलेसनेस वगैरह भी हो सकती है। खैर वो अलग बातें हैं। इस तरीके से कुछ एक फेल्टी सिंड्रोम होता है, उसमें रूमेटॉइड आर्थराइटिस है, स्प्लेनोमेगाली, ग्रैनुलोसाइटोपेनिया होता है। तो मैं आपको कुछ ब्रीफ बताने की कोशिश करूंगा। हाइपरस्प्लेनिज्म क्या होता है, यानी कि एक ओवर एक्टिव Spleen, यानी कि उसमें ज़्यादा से ज़्यादा आरबीसी डिस्ट्रॉय हो रहे हैं। Spleen एक ऐसा ऑर्गन है कि जहाँ पे ब्लड स्ट्रीम फ्लो होता रहता है और जब ओवर एक्टिव होती है ज़्यादा ब्लड सेल्स को रिमूव करती है और क्विकली क्विकली रिमूव करेगी तो विद रिजल्ट आपका यानी कि hypersplenism means over active spleen. मैं एक चार्ट डिस्प्ले करूँगा तो वहाँ से आपको ये मालूम होगा औरतों में Spleen का साइज़ स्लाइटली छोटा होता है, मर्दों में बड़ा होता है। लेकिन एक हाइट के हिसाब से, जो बॉडी फ्रेम है उसी हिसाब से Spleen का साइज़ भी होगा। कहीं ना कहीं अगर हाइट 174 सेंटीमीटर है तो फीमेल्स में 13 सेंटीमीटर उसकी Spleen हो सकती है, लेकिन मेल्स में 13.1 सेंटीमीटर होगी। तो कहीं ना कहीं इंट्रा ऑब्जर्वर वेरिएशंस होती हैं। जब अल्ट्रासाउंड कर रहे होते हैं, किसी डॉक्टर साहिबान को Spleen का साइज़ में थोड़ा एरर आ सकता है मेजरमेंट करने में, दूसरी जगह करेंगे थोड़ा सा डिफरेंट आ सकता है। सो इनलार्ज is enlarge, लेकिन वो क्रॉस चेक कर सकते हैं कभी ना कभी। और क्लिनिकल एग्जामिनेशन में जो है क्लिनिशियन देख लेते हैं कि Spleen को कैसे पल्पेट किया जाता है। नॉर्मली Spleen पैल्पेबल नहीं होती है। तो ये मैं टेबल आपको डिस्प्ले करके दिखा रहा हूँ कि नॉर्मल साइज़ ऑफ Spleen क्या है। आप इस टेबल को एक स्क्रीनशॉट करके आप अपने क्लिनिकल प्रैक्टिस में इसको यूज़ कर सकते हैं। काजेज़ ऑफ स्प्लेनोमेगाली, यानी कि आपकी तिल्ली बड़ी हो गई है, लेकिन अगर माइल्ड टाइप किया अप टू फाइव सेंटीमीटर तकरीबन है, वो हमें उसको बोलते हैं कंजेस्टिव कार्डियक फेलियर। मलेरिया में हो सकती है, टाइफाइड है, infective endocarditis, septicaemia, S L E condition होती है, सिस्टमिक लूपस एरिथेमेटोसिस है, रूमेटॉइड आर्थराइटिस। थैलेसीमिया माइनर में Spleen तकरीबन पाँच सेंटीमीटर तक हो सकती है, मिलियरी ट्यूबरकुलोसिस में हो सकती है, लेप्टोस्पायरोसिस और एच I we में। मॉडरेट स्प्लेनोमेगाली तकरीबन पाँच से आठ सेंटीमीटर तकरीबन वायरल हेपेटाइटिस में हो सकती है, सिरोसिस है, मेगालोब्लास्टिक एनीमिया, लिम्फोमास है, ल्यूकेमियाज है, infectious mononucleosis, haemolytic anaemias, splenic infarcts है, Spleen के अंदर की एब्सेस हो सकती है, अमाइलॉइडोसिस में हो सकती है, हीमोक्रोमेटोसिस में हो सकती है। पॉलीसाइथीमिया में स्प्लेनोमेगाली होगी, पर्टिकुलरली प्राइमरी पॉलीसाइथीमिया में, लेकिन सेकेंडरी पॉलीसाइथीमिया में स्प्लेनोमेगाली नहीं होगी। अब तकरीबन मैसिव स्प्लेनोमेगाली किन कंडीशन में हो सकती है? जहाँ पे आठ सेंटीमीटर से ज़्यादा साइज़ हो जाए Spleen का, उसमें most important chronic myeloid leukaemia है, माइलॉइड मेटाप्लेसिया है, माइलोफाइब्रोसिस है, गौचर्स डिजीज़ है, नियामिन पिक्स डिजीज़ है, ये स्टोरेज डिसऑर्डर्स होते हैं, सार्कोइडोसिस है, थैलेसीमिया मेजर में मैसिव स्प्लेनोमेगाली हो सकती है, क्रॉनिक मलेरिया में हो सकता है, इस तरीके से काला आजार में कंजेनिटल सिफिलिस है, extra hepatic portal vein obstruction है, सिस्टोसोमियासिस है और लिम्फोमास। कोशिश ये करनी चाहिए कि Spleen को बचाना है जब भी ऐसी सिचुएशन होगी, अंडरलाइंग कॉज को ट्रीट करना है, क्योंकि Spleen रिमूव करने से आपके इम्यून सिस्टम पे इफेक्ट पड़ता है। जब कभी स्प्लीनेक्टमी हो जाती है तो उसका जो काम है वो लीवर ओवरटेक कर सकता है। जब हमें स्प्लीनेक्टमी करनी पड़ती है कभी आईटीपी के लिए, जो स्टेरॉइड से रिस्पॉन्ड ना करेगा, बाकी ट्रीटमेंट से रिस्पॉन्ड ना करे, और उस वक्त चूँकि प्लेटलेट डिस्ट्रक्शन Spleen में हो रहे होते हैं और प्लेटलेट एंटीबॉडीज़ भी वहीं पे बन रही होती हैं, तो उस टाइम स्प्लीनेक्टमी करनी पड़ती है, लेकिन प्लेटलेट काउंट्स तकरीबन 85 परसेंट ऑफ पेशेंट्स में इम्प्रूव हो जाते हैं।
तो स्प्लेनेक्टमी the last option होता है after medical trials and treatments. एक कंडीशन होती है उसको हम ऑटोस्प्लेनेक्टमी बोलते हैं, उसमें स्प्लेनिक इन्फार्क्ट वगैरह बन जाते हैं, वो इसको सिकल सेल डिजीज़ बोलते हैं, ऑटोस्प्लेनेक्टमी। तो जब भी आपको इंसिडेंटल फाइंडिंग्स ऑफ स्प्लेनोमेगाली होगा, पहले आप सीबीसी से उसको कोरिलेट करेंगे, आपको वहाँ से मालूम हो जाएगा मेगालोब्लास्टिक एनीमिया है, माइक्रोसाइटिक एनीमिया है, यानी आयरन डिफिशिएंसी एनीमिया है, या आपका ल्यूकोसाइटोसिस है या ल्यूकोपीनिया है, थ्रोम्बोसाइटोसिस है, थ्रोम्बोसाइटोपिनिया है। कुछ ऐसी मेडिकल टर्म्स होती हैं जो ये डॉक्टर्स को मालूम होता है कि अलबत्ता आप जब इंटरनेट पे पढ़ेंगे तो आप पैनिक हो जाओगे, तो कुछ चीज़ें मैनेजेबल हैं। ये मैं आपको Spleen के बारे में कुछ नॉलेज देने की कोशिश कर रहा था। जस्ट एक ब्रीफ आइडिया होना चाहिए कि स्प्लीनोमेगाली क्यों हो सकती है, तो उससे आपके कॉम्प्लिकेशंस क्या-क्या हो सकते हैं और मैनेजेबल चीज़ें हैं, पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। With similar videos I will talk to you next. Till next, all the best. खुदा हाफिज़।